किसानों का आंदोलन 100 दिन तक पहुंच गया है, लेकिन आंदोलन लंबा चलने से अब परेशान किसान भी आक्रोशित होने लगे हैं और अपनी साल भर की पूंजी को बर्बाद करने में लगे हैं। तीन कृषि कानूनों के विरोध में किसानों का आंदोलन पूरे देश में जारी है। कृषि कानूनों के विरोध में किसान लंबे समय से आंदोलनरत हैं, लेकिन सरकार अपने फैसले से पीछे हटने को तैयार नहीं। किसानों का कहना है कि जब तक तीनों कृषि कानून वापस नहीं होंगे, वह भी पीछे नहीं हटेंगे, चाहे इसके लिए उन्हें कोई भी कुर्बानी क्यों न देनी पड़े। इसका ताज़ा उदाहरण पानीपत के गांव शाहपुर में उस समय देखने को मिला जब किसान जोगिंदर मनजिंदर ने अपनी गेहूं की हरी भरी लहला रही खड़ी फसल पर टै्रक्टर और हिर्रो चला दिया और फसल को नष्ट कर दिया। फसल नष्ट करने के मामले में जब किसान से बातचीत की गई तो उसने कहा कि सरकार उनकी फसल का उचित दाम नहीं दे रही है। तीन कृषि कानूनों के विरोध में किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं, मगर सरकार किसी की भी नहीं सुन रही। इसी को लेकर भारतीय किसान यूनियन के नेता चौधरी राकेश टिकैत ने कहा था कि अपने खाने के लिए उपज छोड़कर बाकी पर टै्रक्टर चला दें। उन्होंने आज अपनी करीब 15 एकड़ गेहूं की खड़ी फसल को नष्ट करने के लिए टै्रक्टर चलाया है। वहीं किसान ने कहा कि उन्होंने जिस फसल को नष्ट किया है, ये जमीन उन्होंने ठेके पर ली थी और उसमें फसल उगाई थी। किसान का कहना है कि जब हमारी फसल का उचित मूल्य ही हमें नहीं मिलेगा तो हम फसल का क्या करेंगे, उसे नष्ट ही करेंगे। किसान ने कहा कि सैकड़ों किसान आंदोलन में अपनी शहीदी दे चुके हैं और सरकार हमें आतंकवादी बता रही है, इसलिए फसल को नष्ट करने के अलावा हमारे पास कुछ नहीं बचा है। किसान नरेश ने कहा कि फसल को उजाड़ कर वह सरकार को ये बताना चाहते हैं कि किसान कुछ भी कर सकता है। वहीं जब ग्रामीणों को पता चला कि किसान टै्रक्टर चलाकर अपनी फसल को नष्ट कर रहा है तो सैकड़ों की संख्या में किसान उसको रोकने के लिए खेत में पहुंचे और फसल ना नष्ट करने की अपील की।
जी अभी पता लगा था जैसे कि भी किसी का मैसेज आया था साहपुर गांव में कोई गेहूं बाने की तैयारी कर रहा है और उसने कुछ गेहूं पे चलाया भी है ट्रैक्टर, उसका इरादा था पंद्रह एकड़ का। तो वही बात हमने पता जैसे जहाँ से चला और मैसेज दिया, वह किसान से अनुरोध किया गया इस प्रकार का कार्य ना करें, क्योंकि कहीं ना कहीं ये गलत मैसेज होगा, क्योंकि ये संयुक्त मोर्चा की अपील नहीं है। उन्होंने ऐसे कड़े फैसले लेने के लिए ही कहा था, ये नहीं कहा था हम फसल उजाड़ देंगे ये कर देंगे। तो उन्होंने एक मैसेज दिया था, अगर भाई सरकार कह रही थी एक फसल पक गई है, अब किसान तो वापस जाएंगे थक के हार के और अपनी फसल तो उठाएंगे, तो इसके लिए मैसेज दिया था हम फसल का त्याग करने के लिए भी तैयार हैं आंदोलन के लिए। ये नहीं था कि भाई आप हरी फसल पे ट्रैक्टर चलाएंगे। तो आप सभी से किसान भाइयों से अनुरोध है इस प्रकार का एक्शन ना लें जब तक संयुक्त मोर्चे को काल नहीं आती। और अगर ऐसे कोई करड़े निर्णय आएंगे, जैसा संयुक्त मोर्चे का आदेश होगा किसान पालन करेंगे, और उसके लिए अगर देश भूखा मरता तो उसके लिए भारत सरकार जिम्मेदार होगी, क्योंकि आपका रवैया आ, आज तक इसका फैसला निकालने का नहीं है। आप कहीं ना कहीं नाक के सवाल मान रहे हो, जिनकी वोट से आप सत्ता पे बैठे हो उनके खिलाफ आप नाक का सवाल बना रहे हो, कल ना फिर इनके दरवाजे पे आना है।
रोक दिया गया किसान को।
हाँ, फिलहाल किसानों को रोक दिया गया, वो घर चला गया। और, और भी किसानों से यही अपील है, इस प्रकार का एक्शन ना ले।
या नहीं रहा। बिजली है, बिजली के मीटर बाहर ला दिए, किसान के था बिजली चला लेता थोड़ी मोटी दो सौ चार सौ पाँच सौ बिल, आमदनी का ये साधन था और कोई साधन ही नहीं।
फसल नष्ट करना कोई साधन समाधान है?
मर तो भी ले भाई और क्या करें, विरोध भी नहीं कर सकते क्या? शांति तरीके गांधीवादी तरीके से वहाँ बैठे थे, सौ दिन हो गया आज मेरे भाई, आत्मा तनु देख सौ दिन अपना घर परिवार छोड़ के वहाँ बैठे, हमारा क्या समाधान करा सरकार ने, बातचीत तक करने के लिए तैयार नहीं है।
नहीं, बार बार आपके नेताओं का भी बयान सामने आ रहे हैं कि वो मना करे कि अब फसल को मत नष्ट करो खेती को।
भाई नु ला लो
हमारे नेता हमारे नेता नु भी तो करें तीन कानून वापस ले लो, वह सरकार ने नहीं सुन रहे। हमारे नेता की हम सारी बात मान रहे हैं, हम शांति प्रिय तरीके से बैठे, आज हम गांधीवादी तरीके से चल रहे हैं, अच्छी बात है। लेकिन है ना, अगर ये जन आक्रोश थोड़ा बढ़ गया, या जिस दिन भगत सिंह बन गया ना, संसद पर जाके बैठेंगे सारे किसान, टोया नहीं पाओगा कोई भी सरकार का मंत्री या विधायक। ठीक है, समय है, हम शांति प्रिय तरीके से मांग कर रहे हैं, वरना है ना ये खून हो है भगत सिंह भी बन सकता। आज हम गांधीवादी हैं क्योंकि हम बड़ों के विचारों पर चल रहे हैं, बड़ों की बात मान रहे हैं, लेकिन आज मजबूर मत करो कि हमने है ना बड़ा तनु कहना बड़ा राम राम थम जाओ हम संभाल लेंगे। जिस दिन युवा आगे से आगे संभालने लग गया ना, टोया नहीं पाओगा, ना को संसद में पाओगा, ना लाल किले पर पाओगा। ये सिर्फ एक है ना हमारे आंदोलन को तोड़ने के लिए इन्होंने क्या करा, पहले तो सरदारों को उनका पहले खालिस्तानी है ताकि हमारे बीच में फूट डलवाई जाए, सारी जगह फूट डालो राजगुरु की नीति अपना, अंग्रेजा तो बुरे हैं बीजेपी वाले, अंग्रेजों से बुरे, फूट डालो राजगुरु की नीति अपना, इनके सरदारी पटेल गैर पटेल वहाँ गुजरात में लड़वाए, हिंदू मुसलमान यूपी में लड़वाए, हरियाणा में जाट जाट और नॉन जाट लड़वाए। इस सरकार की पॉलिसी यह रही है भाई, ये आंदोलन चाले इनको खालिस्तानी बताया गया है।
और किसानों की आय तो दुगनी।
लगभग बीस एकड़ में भाई
क्यों आप फसल को बर्बाद क्यों कर रहे हो?
हमारी मजबूरी है, अडानी अंबानी को नहीं दे सकते। जब उन्होंने बीजेपी सरकार आ जाए ना, बीजेपी सरकार नहीं है, अडानी अंबानी सरकार है। जो सरकार हमारी सुनवाई नहीं कर रही ना, हमारी आमदनी दुगनी करने की बात करती है ये सरकार, आमदनी कर दी ना दुगनी, सिलेंडर दुगना कर दिया, डीजल दुगना कर दिया, शिक्षा दुगनी कर दी।
भाई जो सतानवे अठानवे दो हज़ार दो तक भी सरकारी महकमा जैसे पुलिस का होया, हरियाणा रोडवेज का होया, कोई सा भी होया, इनमें तनख्वाह सैलरी इनकी दो हज़ार साढ़े तीन हज़ार यहाँ तक होती थी। किसान इनसे ऊपर था क्योंकि उस टाइम पर जो सरकार उस किसानों के साथ सहयोग करती थी वो करती सही ठीक था। लेकिन आज एक रोडवेज कर्मचारी की जिसकी उस टाइम पे तनख्वाह साढ़े तीन हज़ार थी, उसकी तनख्वाह सत्तर हज़ार रुपये है। एक पुलिस वाले की जिसकी तनख्वाह उस टाइम पच्चीस सौ रुपये थी, आज उसकी साठ पैंसठ हज़ार रुपये तक तनख्वाह है। सिर्फ एक किसान ही इस देश में ऐसा वर्ग है जिसकी आमदनी आज तक कोई नहीं बढ़ा पाया। अगर स्वामीनाथन जो रिपोर्ट है अगर वो लागू हो जाती है, हर एक महकमे में हर एक छठा वेतन आयोग, सातवां वेतन आयोग हर एक महकमे में लागू हो चुका है, सिर्फ एक किसान वर्ग को छोड़ के। तो सरकार से हम तो यही अपील करेंगे जब हर एक महकमे को उनका आयोग वेतन के हिसाब से दिया जाता है तो हमारे पे भी जो स्वामीनाथन रिपोर्ट है वो लागू होनी चाहिए। बस।
नाम बोलते पहचान।
मनिंदर नाम है भाई, गाँव सब।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।